Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Sangani hospital limited guys ये एक अपकमिंग ipo जो कि आज के दिन ओपन होने जा रही है। इसमें हम जानेंगे इसका कंप्लीट एनालिसिस, मतलब इसका कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, ऑपरेशन क्या चल रही है, प्राइस बैंड क्या रखा गया, gmp लिस्टिंग कितना मिलेगा, इन सभी चीज़ों को हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ये जो ipo है इसका एक एसएमई कैटेगरी का ipo है, Sangani Hospitals Limited, जो कि 4 अगस्त आज के दिन ओपन होने जा रही है और 8 अगस्त को क्लोज कर दिया जाएगा। 3 दिन के ipo है, 4, 7 और 8। कंपनी के जो है 2021 में इनकॉर्पोरेट किया गया, मतलब हाल ही में इनकॉर्पोरेशन हुआ इसका, जो कि एक हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन है। यहाँ पे कंपनी का जो जर्नी है 2001 में कंपनी ने अपना जर्नी चालू किया था एक Sangani Hospital जो कि केशोद में ही Sangani Hospital का इस्टेब्लिश करके, और Sangani Hospital जो है एक मल्टी स्पेशलिटी हेल्थ केयर है, प्रोवाइडर है, जो कि केशोद और वेरावल रीजन, जो कि गुजरात के केशोद और वेरावल रीजन में ऑपरेट कर रही है। यहाँ पे कंपनी जो है सो ये प्रमोट किया गया डॉक्टर अजय कुमार नटवर लाल Sangani के तरफ से, जो कि M B B S, D L O और एम एस है ई एन टी के, और उनके भाई डॉक्टर राजेश कुमार नटवर लाल Sangani जो कि वो भी एम बी बी एस और एम डी है। और इन दोनों की तरफ से जो है कंपनी प्रमोट किया जा रहा है, हॉस्पिटल प्रमोट किया जा रहा है, और लगभग इनका मेडिकल प्रैक्टिस भी जो है लगभग 2 डिकेड से मेडिकल प्रैक्टिस, मतलब कि 20 सालों से इसका मेडिकल प्रैक्टिस भी है इनके पास, इन दोनों के पास। और इन, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये एक वैरायटी का मतलब कि डिपार्टमेंट और यूनिट का जो है सो वैरायटी का जो है स्पेशलिटी है जो कि ऑफर कर रही है, जिसमें गाइस ई एन टी डिपार्टमेंट है, ई एन टी डिपार्टमेंट है, O, O B S T gynaec department, dialysis unit, orthopaedic department, joint replacement, general surgery department, uro surgery, trauma unit, dental surgery department और फिजियोथेरापी यूनिट, लैपारोस्कोपिक और सर्जरी, और भी बहुत सारे इसके डिपार्टमेंट्स वगैरह है अलग अलग तरह के। Sangani Hospital जो है अभी प्रेजेंट ऑफ जो है सो स्पेशलिटी सर्विसेज वगैरह और अदर सपोर्ट सर्विसेज भी जो है सो अपने दो हॉस्पिटल से जो है सो ऑपरेट ये ऑफर कर रहा है प्रेजेंटली, जो कि इसका दो हॉस्पिटल है। एक है इसका Sangani Hospital जो कि केशोद जूनागढ़ गुजरात में, और दूसरा Sangani सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जो कि वेरावल गुजरात में। इसके दो हॉस्पिटल और दोनों हॉस्पिटल से कंपनी एक स्पेशलिटी सर्विसेज और अदर सपोर्ट सर्विसेज वगैरह ऑफर कर रहा है प्रेजेंटली। अगर हम इसके फिनेंशियल्स की बात करें गाइस, तो कंपनी के जो फिनेंशियल्स यहाँ पे अगर ऑब्जेक्ट सॉरी उससे पहले हम लोग इसके आ, कुछ पॉइंट्स को जानेंगे। तो इसके जो पॉइंट्स है ऑफर कर रहा कंपनी जैसे ऑफर कर रही है हेल्थ केयर सर्विसेज, जिससे आ, जो कि अनडिजर्व्ड, अंडर सर्व्ड और डेंसली पॉपुलेटेड एरिया गुजरात का है, मतलब गुजरात में अंडर सर्व्ड और डेंसली पॉपुलेटेड एरिया है, वहाँ पे जो है ये हेल्थ केयर सर्विसेज ऑफर कर रहा है। और बहुत ही इसके पैथोलॉजी लेबोरेटरी और मेडिकल स्टोर्स का भी बिजनेस कर रहा है जो कि इसके प्रेजेंस है। और एक स्ट्रॉन्ग फोकस किया जा रहा है डिजिटल हेल्थ केयर इनिशिएटिव्स पर, और आयुष्मान भारत का भी एक पार्ट है। मतलब कि आयुष्मान भारत का पार्ट होने से क्या होता है ना इसके जो लोग मतलब जो अफोर्ड नहीं कर पाते हैं फंड्स मतलब कि ट्रीटमेंट के लिए, तो वो क्या करते हैं कि उनको गवर्नमेंट फंड करती है आयुष्मान भारत के स्कीम के अंदर। तो वो कंपनी को जो है सो गवर्नमेंट की तरफ से भी जो है सो ये मतलब कि फंड वगैरह भी आ रही है आयुष्मान भारत के थ्रू। और एक स्ट्रॉन्ग और क्वालिफाइड टीम की डॉक्टर्स है, नर्सेस हैं, पैरामेडिकल और अदर स्टाफ है।
एक्सपेंशन प्लान किया जा रहा है अपने एग्जिस्टिंग फैसिलिटीज़ पे। और रिस्क लेकिन क्या है, रिस्क ये है कि कंपनी जो एक लिमिटेड ऑपरेटिंग हिस्ट्री है, मतलब कि लिमिटेड ऑपरेटिंग हिस्ट्री होने के कारण क्या है ना कि इसके फिनेंशियल परफॉर्मेंस पास्ट में फिनेंशियल परफॉर्मेंस में भी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो सकती है, जो कि मतलब कि आकलन करना बहुत ही मुश्किल है, डिफ़िकल्ट है पास्ट फिनेंशियल परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग, क्योंकि लिमिटेड ऑपरेटिंग हिस्ट्री इसका देखने को मिल रहा है। और रेवेन्यू भी बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है दो हॉस्पिटल्स पर और इन पेशेंट सर्विसेज पर, मतलब कि इसके सिर्फ दो ही हॉस्पिटल, इसके अलावा और कोई हॉस्पिटल नहीं, और यही दो हॉस्पिटल पर इसके रेवेन्यू बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होते हैं और इन पेशेंट सर्विसेज पर बहुत ज़्यादा रेवेन्यू डिपेंडेंट होते हैं। प्लस कॉम्पिटिशन भी बहुत ज़्यादा हाई है, सर्टेन और कंटिजेंट लाइबिलिटीज़ वगैरह भी है इस कंपनी पर जो कि इसके बिजनेस ऑपरेशन को इम्पैक्ट कर सकती है। तो यहाँ पे तो इसके डिटेल्स हम लोग देख लिया, अगर इसके फिनेंशियल को देखेंगे तो 20 में एसेट्स 3.3 करोड़ का था, रेवेन्यू 4.4 करोड़ का, प्रॉफिट 22 लैक्स का। 21 में 2.9 करोड़ का एसेट्स, 4.9 करोड़ का रेवेन्यू, 79 लैक्स का प्रॉफिट है। 22 में 7 करोड़ का एसेट्स, 4.2 करोड़ का रेवेन्यू और 1 करोड़ का प्रॉफिट है। 23 में 19.5 करोड़ का एसेट्स, 15.7 करोड़ का रेवेन्यू, 1.4 करोड़ का प्रॉफिट है। और डेट कंपनी का देखिएगा तो 10 लैक्स के अप्रॉक्स में है, मतलब डेट कंपनी पे थोड़ा सा, डेट कंपनी पे बिल्कुल भी नहीं है, लगभग देखिए तो डेट नहीं के बराबर है। लेकिन कंपनी का यहाँ पे अगर देखा जाए तो 20 में कंपनी के रेवेन्यू में थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ा था, गिरावट आई थी, मतलब कंपनी ओवरऑल एवरेज रिजल्ट पेश किया, एवरेज फिनेंशियल देखने को मिल रहा है। लेकिन 23 में भी एक सडन बूस्ट देखने को मिल रहा है कंपनी का, और लगभग जो है सो कंपनी जो है इनकंसिस्टेंसी देखने को जो मिला है इसके फिनेंशियल में, जो कि 20 में इसके 22 में इसके रेवेन्यू में जो गिरावट आई, मतलब कंसिस्टेंसी दे, इनकंसिस्टेंसी देखने को मिल रहा है, जो कि एक फ्यूचर में सस्टेन बहुत ज़्यादा डाउट क्रिएट कर रहा है, फ्यूचर सस्टेनेबिलिटी को लेकर भी एक क्रिएट क्वेश्चन क्रिएट कर रही है। P ratio thirty seven point zero three times का है, R O E eleven point two six percent का, E P S three point four seven का और रिटर्न ऑन नेटवर्थ 35.75% की देखने को मिल रही है। ऑब्जेक्टिव क्या है तो sangani hospital जो कि केशोद में है उसके एक्सपेंशन के लिए कैपेक्स कर रही है, और वेरावल में जो इसका sangani सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है उसके एक्सपेंशन के लिए कैपेक्स करना चाह रही है, जनरल कॉर्पोरेट पर्पस। एक पॉजिटिव साइन ये है कि कंपनी कैपेक्स करना चाह रही है अपने एग्जिस्टिंग प्रेमिसेस को एक्सपैंड करने के लिए, ये एक बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन कंपनी का जो बिजनेस है ना बहुत ही हाईली कॉम्पिटिशन और राइजिंग कॉम्पिटिशन, मतलब कि इसमें बहुत ज़्यादा तेज़ी से राइज कर रहे हैं कॉम्पिटिशन, और फ्रैगमेंटेड सेक्टर भी है, मतलब कि हेल्थ केयर सर्विस जो सेगमेंट है ये बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटर है, कॉम्पिटिशन है इस लाइन में। और इसमें अगर देखिएगा तो टॉप लाइन में कंपनी ने एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिला था, फिनेंशियल ग्रोथ हुआ था। उसके बाद कंपनी जो है सो यहाँ पे बॉटम लाइन में भी एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉटम लाइन में जो है इनकंसिस्टेंसी देखने को मिल रहा है। और ये मतलब कि लिस्टेड पीयर्स के अकॉर्डिंग जो रखा गया कंपनी जो है ये थोड़ा सा एक रिस्क देखने को मिल रही है। अब हम इसके डिटेल की बात करें तो 4 से 8 अगस्त तक ओपन रहेगा।
टेन रुपीज़ का face value thirty seven to forty rupees per share की प्राइस बैंड थ्री थाउजेंड शेयर्स की lot size fifteen point one seven crore का इशू साइज और एन एस सी में लिस्टेड होगा, जो कि सेवनटीन अगस्त का डेट रखा गया। Amount one lakh twenty thousand rupees का मिनिमम अमाउंट पे करना होगा। रिजर्वेशन क्यू आई बी को टेन परसेंट, एच एन आई को फोर्टी फाइव परसेंट, रिटेल को फोर्टी फाइव परसेंट का। प्रोमोटर है डॉक्टर अजय कुमार sangani, डॉक्टर राजेश कुमार sangani, कमल कुमार sangani और डॉक्टर वैशाली sangani इस कंपनी के प्रोमोटर है। प्री इशू होल्डिंग हंड्रेड परसेंट का। तो इसके प्राइस बैंड भी अगर देखिएगा तो इसके मतलब कि प्राइस बैंड के अकॉर्डिंग जो इशू साइज रखा गया है बहुत ज़्यादा प्राइस रखा गया है, फिनेंशियल के अकॉर्डिंग भी बहुत ज़्यादा प्राइस रखा गया है और ये एक छोटी ipo इंडिकेट कर रहा है जो कि मेन बोर्ड में माइग्रेट लेने में लंबा टाइम ले सकती है। अगर हम इसके gmp को देखेंगे तो वन रुपीज़ का gmp, gmp भी कुछ खास देखने को नहीं मिल रहा, टू पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास की लिस्टिंग मिलने के चांसेस। तो गाइस एक बहुत ज़्यादा रिस्की है, तो मैं कहूँगा आप इसको इग्नोर कीजिए कि बहुत ज़्यादा रिस्की ipo है। तो अब गाइस हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.